आजकल YIELD CURVE को लेके बहुत ज़्यादा जिक्र हो रहा है और एक सब्सक्राइबर ने पूछा इसके बारे में, मैंने जब दो आर्टिकल लिखे कि भाई इसको हिंदी में भी समझाया जाए। आजकल इस विषय को कई लोग डिस्कस कर रहे हैं और आ, अब जो अंग्रेज़ी के माध्यम से पढ़ते रहते हैं ग्लोबल रिसर्च, उन्होंने इसके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा होगा, पर सबको इसके बारे में शायद पूरी तरह ना पता हो, इसलिए एक video के हिसाब से समझा रहा हूँ कि क्या होता है, इसका क्या इम्प्लीकेशन है आज के तारीख में और किस लिए इसके बारे में मैं लिख रहा हूँ। पूर, पूरा, पूरी चीज़, पूरी बात को समझने की कोशिश करिए। तो इस पे दो चार्ट है। YIELD CURVE क्या होता है, ऊपर का चार्ट जो ब्लू में है वो YIELD CURVE है, नीचे का चार्ट जो है वो एस एन पी है, S and P 500 index US का। तो YIELD CURVE को हम लोग जो प्लॉट करते हैं, ये दो अलग-अलग बॉन्ड यील्ड्स, अलग-अलग समय के बॉन्ड यील्ड्स का जो फर्क है उसको प्लॉट किया जाता है। अब लोग अलग-अलग कॉम्बिनेशंस को भी ले सकते हैं, 10 साल, 5 साल, 10 साल, 1 साल, बट जो सबसे कॉमन you know हिसाब है जो सब लोग इस्तेमाल करते हैं वो है 10 साल का इंटरेस्ट रेट और 2 साल का इंटरेस्ट रेट। मतलब अगले 10 साल में आपको कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है बॉन्ड market में, बॉन्ड से, गवर्नमेंट बॉन्ड से, और अगले 2 साल में कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है। इन दोनों का फर्क जब हम प्लॉट करते हैं तो इसको YIELD CURVE कहा जाता है। ये YIELD CURVE पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। जब 10 साल का जो इंटरेस्ट रेट है वो 2 साल से ज़्यादा रहता है तो ये पॉजिटिव होता है, और जब वो कम हो जाता है तो नेगेटिव हो जाता है। तो when it is positive हम लोग उसको बोलते हैं, खैर पॉजिटिव is positive, but जब वो घटने लगता है और जीरो के पास आता है तो हम कहते हैं फ्लैटन हो रहा है। Flattening of the yield curve मतलब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो दोनों के बहुत ही एक दूसरे के बहुत ही करीब आ चुके हैं। अब ये अनयूजुअल सिचुएशन है क्योंकि अगर आप सोचेंगे बैंक में आप फिक्स्ड डिपॉजिट खोलेंगे, 10 साल का खोलेंगे तो ज़रूर ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलेगा आपको, 7% मिल सकता है, 9% मिल सकता है। और 2 साल का खोलेंगे तो शायद छः टका सात टका मिलेगा, और अगर आप 1 साल से कम का खोलेंगे तो शायद 5 टका ही मिलेगा। तो टिपिकली शॉर्ट टर्म में कम रिटर्न्स मिलते हैं, लॉन्ग टर्म में ज़्यादा रिटर्न्स मिलते हैं। फिर भी ऐसा एक समय आता है जहाँ पे ये इंटरेस्ट रेट्स घट के ज़ीरो की तरफ आ जाते हैं, फ्लैटनिंग बोलते हैं इसको, और उसके बाद इन्वर्ट भी हो जाता है, मतलब ज़ीरो के नीचे। अब ज़ीरो के नीचे मतलब आपको शॉर्ट टर्म में उतना ही इंटरेस्ट रेट मिल रहा है जितना कि लॉन्ग टर्म में। और ये सोच विचार करने की बात है कि ऐसा क्यों होता है, तो इसके बारे में हम थोड़ा सोचेंगे। मैं थोड़ा एक ब्रॉडर चार्ट दिखाता हूँ, पहले सिर्फ इसकी टर्मिनोलॉजी समझ लें। तो ये स्टीपनिंग, ये क्या कहते हैं, फ्लैटनिंग हो गया। फिर ज़ीरो के नीचे आता है तो इसको कहते हैं इन्वर्टेड, और फिर जब इन्वर्ट होने के बाद फिर से बढ़ने लगता है ऊपर की तरफ तो इसको कहते हैं स्टीपनिंग। तो स्टीपनिंग है जब ज़ीरो के नीचे से ज़ीरो के ऊपर आने की एक, एक जो प्रोसेस है वो शुरुआत हो जाती है उसकी, तो उसको स्टीपनिंग बोलते हैं।
तो ये कई बार होता है ज़िंदगी में आ, किसी भी बॉन्ड market के और इकोनॉमी के, क्योंकि जो इकोनॉमिक साइकिल है, अभी मैं मंथली चार्ट पे जाता हूँ डेली से तो ये समझ में आएगा। इसमें मेरा डेटा जो है आ, क्योंकि टू टू ईयर का डेटा 1988 तक से होगा, इसलिए 1988 से लेके अभी तक का पूरा प्लॉट है, YIELD CURVE ऊपर में और S and P five hundred नीचे में।
A quick message for our viewers before you continue with the video. Indiacharts Mentorship Program with Mr. Rohit Srivastava is starting this January. If you haven't signed up for it as yet, you can by calling us or sharing an email with us on the details given on the screen. I will also have a link given on the description for you to access the mentorship program directly. This is our annual batch, the only batch we take once a year with Mr. Rohit Srivastava. So contact us to have an in-depth and complete learning about how to approach the markets. Thank you so much and enjoy the rest of the video.
तो बिजनेस साइकिल को ये इस तरह मेजर करता है कि जब बिजनेस साइकिल, अब आप सोचिए कि इकोनॉमी ग्रो होने लगती है और एक्सपैंड होने लगती है तो क्या होता है? जब एक्सपैंड होने लगती है, लोग इन्वेस्ट करते हैं, बाजार भी ऊपर की तरफ आते हैं, और फिर एक ऐसा समय आता है कि लोग सोचते हैं भाई हम बॉन्ड market में निवेश कर ही क्यों रहे हैं, जब शॉर्ट टर्म में आपको सिर्फ दो चार टका इंटरेस्ट रेट मिल रहा है तो बॉन्ड्स को बेच के हम या तो रियल एस्टेट या equity कुछ ना कुछ ले लें जिसमें कि हमें रिटर्न ज़्यादा मिले, मुनाफा ज़्यादा हो। तो जब शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स लोग बेचने लगते हैं, मतलब आप सोचिए कि दो साल के भी बॉन्ड लोग बेच रहे हैं और शेयर बाजार में निवेश कर रहे हैं, तो शॉर्ट टर्म बॉन्ड यील्ड जो है वो बढ़ने लगती हैं और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ने लगती है लॉन्ग टर्म बॉन्ड यील्ड से। लॉन्ग टर्म बॉन्ड यील्ड भी बढ़ रही है बट शॉर्ट टर्म की ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है, क्योंकि जो शॉर्ट टर्म मनी है जो टेम्परली पार्क रहता है मनी market फंड्स में या you know short term deposits में, वो निकल के बाहर आता है। और जब वो निकल के बाहर आता है, ये शॉर्ट टर्म बॉन्ड यील्ड जो हैं वो इतनी तेज़ी से बढ़ने लगती हैं कि वो लॉन्ग टर्म बॉन्ड यील्ड्स के पास आती हैं ज़ीरो, और फिर उसके आगे भी निकल जाती है और उसको फिर हम कहते हैं कि YIELD CURVE इन्वर्टेड हो गया है। अब इसका क्या महत्व है? ये एक साइकिल है इकोनॉमी में, क्योंकि इकोनॉमी जो बिजनेस साइकिल है इकोनॉमी का, इकोनॉमी एक्सपैंड होगी, धीमी होगी, कॉन्ट्रैक्ट होगी, स्लो होगी, और स्लो होने के बाद कभी-कभी रिसेशन भी होगा, स्लो या रिसेशन। फिर वहाँ स्लो होने के बाद वापस उसको स्टिम्युलेट किया जाता है इंटरेस्ट रेट्स काट के गवर्नमेंट स्पेंडिंग से, वापस एक एक्सपेंड होती है, और ये बार बार ये साइकिल चलती है। तो इस साइकिल को जब हम बॉन्ड यील्ड्स के हिसाब से, YIELD CURVE के हिसाब से देखते हैं तो एक साइन wave की तरह ऊपर नीचे ऊपर नीचे जा रही है। तो ये हमें कुछ हद तक बताती है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी में क्या हो रहा है। ये कोई वन वे तो इकोनॉमी एक्सपैंड नहीं होगी ना वन वे घटेगी, बट ऊपर नीचे होती जाती है। और इस साइकिल को बॉन्ड YIELD CURVE के हिसाब से हम लोग मेजर कर रहे हैं। तो यही हिसाब है। तो जब इकोनॉमी बहुत ओवरहीट हो जाती है, लोग बहुत ही तेजी में आ जाते हैं, सब लोग पागल हो जाते हैं, तो अपने शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स भी बेच के शेयर खरीदने लगते हैं। इस टाइम पे YIELD CURVE जो इन्वर्टेड हो जाती है।
अब जब ये इन्वर्ट होती है तो इसको ऐसा देखा जाता है कि अगर लोग इतने ही तेज़ी में आ गए हैं तो शायद समय आ गया है इकोनॉमी को स्लो होने का, और शायद समय आ गया कि वो स्लो होके रिसेशन में भी आ सकती है या फिर स्लो डाउन होके फिर बाद में दोबारा बढ़ेगी। तो ये ओवरहीटेड इकोनॉमी का जो सिग्नल है ये है इन्वर्टेड YIELD CURVE. अच्छा, इन्वर्जन के बाद क्या कल ही स्लो हो जाएगी? जवाब है नहीं। छह से बारह महीने का एक समय दिया जाता है कि ये इन्वर्जन के बाद एक्चुअली इकोनॉमिक एक्टिविटी है स्लो होगी, बाजार घूमेगा और फिर उसके बाद रिसेशनरी कंडीशंस या स्लो कंडीशंस जो हैं बाजार में आ जाएंगे। तो ये छह से बारह महीने आगे का एक इंडिकेशन है कि आगे क्या होने वाला है। इस इंडिकेशन को लेते हुए लोग, आ, कई लोग काफ़ी एडवांस में डर जाते हैं, इसके बारे में बातें करने लगते हैं, बट इसका ये मतलब नहीं है कि कल के कल कुछ होने वाला है। समय है आपके पास, आप बाजार को देख के समझ सकते हो कि कहाँ पे ये चीज़ होने वाली है। तो एडवांस इंडिकेशन अच्छा वाला, क्योंकि जितनी हिस्ट्री है नाइनटीन एटी से लेके अभी तक लोग कहते हैं कि इसका हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट है, इसलिए हेज फंड्स इसको बहुत ही अच्छी तरह से मानने लग गए हैं। तो इन्वर्जन के बाद लोग इंतज़ार करते हैं कि फिर से स्टीपनिंग कब होगा, मतलब YIELD CURVE फिर से ज़ीरो के ऊपर कब जाएगी। वो समय शेयर बाजार काफ़ी गिरता है, रिसेशन को एक्सेप्ट किया जाता है कि हाँ भाई सच में रिसेशन है, और उसके बाद इंटरेस्ट रेट्स को आ, काटा जाता है। और जब इंटरेस्ट रेट्स काटते हैं काटते हैं तो बॉन्ड यील्ड्स कम होती हैं और शेयर बाजार जब तक कि इकोनॉमिक एक्टिविटी पिकअप नहीं होती है तब तक शेयर बाजार घटा रहता है, घटता जाता है। तो इसी चीज़ के एक्सपेक्टेशन में लोग इसको ध्यान दे के रखते हैं कि कहाँ पे वो रिसेशनरी कंडीशंस आएंगे, शेयर बाजार घटेगा और हम उसका फिर एडवांटेज लेंगे। अब कई बार डीप कट्स आते हैं, कई बार कम कट्स आते हैं। जैसे इस चार्ट में भी हम लोग अगर देखेंगे हिस्ट्री में तो इस पॉइंट पे जैसे यहाँ इन्वर्ट हुआ था नाइनटीन एटीज़ में, तो यहाँ पे जो कट आया था बाजार में नाइनटीन नाइन्टी फोर में, एक्चुअली ये थोड़ा आगे हो गया चार्ट, एक मिनट इसको एडजस्ट, समय को एडजस्ट कर देते हैं। हाँ, तो इस पे जब हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे नाइनटीन एटी फोर, यहाँ पे बहुत ही कम डिप आया था, ओके, जब स्टीपनिंग हुआ, right, steepening is the point जहाँ पे रिसेशन को एक्सेप्ट किया जाता है, जहाँ ये जीरो के लाइन नीचे जाने के बाद जब ऊपर आने लगता है तो वहां पे बाजार घटता है, रिसेशन आता है। तो ये शार्प फॉल था 2000 में, वाई टू के बबल के नाम से सब जानते हैं, ये बहुत ही शार्प फॉल था। जीएफसी या ग्रेट फाइनेंशियल क्राइसिस 2008 का, इसको ये काफ़ी लोगों के मेमोरी में अभी भी है। कोविड जहाँ पे जीरो बस टच करके गया, इन्वर्ट पूरी तरह बहुत भयंकर तरह से नहीं हो पाया, बट जीरो टच करके जब ऊपर बढ़ा वहां पे हमने एक शार्प फॉल देखा शॉर्ट पीरियड में, नाइनटीन शायद एटी फोर, नाइन्टी फोर से आप ज़्यादा उसको कंपेयर कर सकते हैं। और इसके बाद वापस बहुत ही जल्दी से ये इन्वर्ट हुआ है, ऊपर तक जा भी नहीं पाया पूरा साइकिल। और ये इन्वर्जन के बाद लोग तब से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कहीं ये ज़्यादा तो नहीं हो गया और रिसेशनरी कंडीशंस आ सकते हैं। तो एक फॉल तो हमने 2022 में यहाँ देखा। इस समय पे ऐसा भी हुआ कि रिसेशन जिसको माना जाता है two quarters of consecutive negative GDP growth, ये यूएस में देखा गया, बट उसके बावजूद उसको एक्सेप्ट नहीं करते कि हाँ भाई रिसेशन हुआ है, क्योंकि वहाँ के एनबीएआर जो एजेंसी है वो जब तक डिक्लेयर नहीं करती कि हाँ ये रिसेशन है तब तक उसको नहीं माना जाता है। बट उसका प्योर डेफिनेशन यही है कि दो कंसेक्यूटिव क्वार्टर्स जीडीपी ग्रोथ अगर नेगेटिव हो जाती है तो उसको रिसेशन मानते हैं। तो ये चीज़ हुई नहीं और ये जो YIELD CURVE है ये इन्वर्टेड ही रह गई, बाजार वापस ऊपर आने लग गया। अब ये इसका इंतज़ार कर रहा है कि ये YIELD CURVE इन्वर्ट होके स्टीपन कहाँ पे होगा, वापस ऊपर जीरो लाइन के ऊपर जाके कब जाएगा, जहाँ पे रिसेशन में वापस equity market पे एक और इम्पैक्ट आ सकता है। तो इसी चीज़ पे सबका ध्यान है, क्योंकि इस इंडिकेटर ने हिस्टोरिकली इतना अच्छा स्ट्राइक रेट दिखाया है कि हेज फंड्स, बड़े फंड्स जो हैं, बड़े investors सब इस पे ध्यान रख रहे हैं और इसलिए इसकी बातें काफ़ी होती हैं। जो भी इसके बारे में पढ़ता होगा ऑनलाइन या वीडियोस आप देखते हो, YIELD CURVE का जिक्र ज़रूर किया जाता है। तो अब इसको तो आप समझ गए कि ये क्यों ऊपर नीचे जाता है। अभी ऊपर जाके वापस रीइन्वर्ट क्यों होता है ये भी समझ लें। टिपिकली जब रिसेशन आता है तो होता क्या है, इकोनॉमिक एक्टिविटी स्लो हो गई। अब जहां पे फेड ने एक्सेप्ट किया कि हाँ भाई सच में ये रिसेशन है, वहां पे वो इंटरेस्ट रेट्स काटने लगता है। तो जब वो इंटरेस्ट रेट्स काटने लगता है, पैसा equities में से निकल के बॉन्ड market की तरफ भागता है। जब equity से निकल के बॉन्ड market की तरफ भागता है तो bond market goes up, equity market goes down. Inverse correlation होता है। और इसमें जब बॉन्ड market ऊपर जाता है तो ये जो अनयूजुअल रिलेशनशिप था जहाँ पे दो साल के बॉन्ड्स के इंटरेस्ट रेट बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए थे, लोग उनको खरीद लेते हैं, भाई दो साल में आपको पाँच टका मिल रहा है, जो दस साल में भी पाँच टका मिलता है तो दो साल का ही ले लो। तो दो साल के जो बॉन्ड्स हैं वो ज़्यादा ऊपर तेज़ी से जाते हैं और वो जो नॉर्मलाइजेशन होता है इंटरेस्ट रेट्स का कि दो साल में आपको कम यील्ड मिलेगा, दस साल में ज़्यादा मिलेगा, तो ये री इन्वर्जन से री इन्वर्ट होता है और ये री इन्वर्जन को जो हम लोग है स्टीपनिंग बोलते हैं। तो YIELD CURVE जब ऊपर की तरफ जाता है ये स्टीपनिंग हो रहा है और ये इसलिए हो रहा है कि रिसेशनरी कंडीशंस आ चुके हैं। ओके, और रिसेशनरी कंडीशंस में इंटरेस्ट रेट्स काटने के you know काटने के इंडिकेशन से बॉन्ड market में तेजी है। तो जब बॉन्ड market में तेजी होते होती है तो इस स्टीपनिंग को बुल स्टीपनिंग बोलते हैं। तो ये अभी एक और टर्म टर्मिनोलॉजी आ गई आपके हाथ में कि बुल स्टीपनिंग मतलब बॉन्ड market ऊपर जा रहा है और YIELD CURVE जो है वो भी ऊपर जा रहा है। बट एक और तरह का स्टीपनिंग होता है जो कि हमने पिछले कुछ महीनों में देखा, स्पेसिफिकली अगस्त और अक्टूबर के महीनों में। तो मैंने अभी डेली चार्ट आप, आपके सामने डाला है ताकि अब हम ये समझ पाए कि आज क्या हुआ। ये आप देखिए अगस्त और अक्टूबर के बीच में जो YIELD CURVE ऊपर गया है, ये समय पे इंटरेस्ट रेट्स क्या घट रहे थे, रिसेशन को लेके क्या फेडरल रिजर्व इंटरेस्ट रेट्स काट रहा था? जवाब है नहीं। तो ये स्टीपनिंग इसलिए हुई कि इंटरेस्ट रेट्स बढ़ रहे थे और बाजार भी घट रहा था, मतलब equity बाजार यहाँ घट रहा है और बॉन्ड market भी घट रहा है, दोनों एक साथ घट रहे थे। तो जब बॉन्ड market घटता है और YIELD CURVE स्टीपन होने लगता है तो उसको बेयर स्टीपनिंग बोलते हैं, मतलब बॉन्ड market बेरिश मोड में है और फिर भी स्टीपनिंग हो रही है। खैर स्टीपनिंग तो स्टीपनिंग ही है, और जब भी ये स्टीपनिंग होता है बाजार रिसेशन के रिस्क को लेके डरता है, और इसीलिए हमने अगस्त और सितंबर अक्टूबर के बीच में बाजार में गिरावट देखी। और उस समय तक मैं भी थोड़ा डर गया कि कहीं ये रिसेशनरी कंडीशंस अगर सच में आ गए तो अपने बाजार पे भी असर होगा। अब ज़रूर बाजार गिरे और वहाँ से फिर से रिकवर हो गए। रिकवर इसलिए हो गए क्योंकि ये स्टीपनिंग का जो आ, समय था वो ख़त्म हो गया और वापस ये इन्वर्ट होने लग गया। तो इस इंडिकेटर को हम लोग बार बार नज़र रखते हुए ये ध्यान लगाने की कोशिश करेंगे कि ये वापस ऊपर की तरफ क्या जाने की कोशिश करेगा, छोटा नहीं जैसे कि यहाँ हुआ, बट ब्रॉडली अगर ऊपर की तरफ जाने लगेगा तो बाजार डर जाएगा कि हाँ अब रिसेशन आने की फिर से संभावना है और हम नीचे नीचे की तरफ चल पड़ेंगे। अब ये सोच विचार पिछले तीन ओकेजन्स को लेके है। ये तीनों जो ओकेजन्स हमने हिस्टोरिकल जो स्टडी करी मंथली चार्ट को देख के, ये एक ऐसा फेज था जहां पे डिफ्लेशनरी माइंडसेट ज़्यादा था। डिफ्लेशनरी मतलब कई सालों से इन्फ्लेशन जो है वो घट रहा था, कई साल क्या कई डेकेड से, नाइनटीन एटीज़ के बाद यूएस में सीपीआई इन्फ्लेशन घटता ही जाए, घटता गया, घटता गया, घटता गया। तो ये डिफ्लेशनरी फेज में रिसेशंस जो हुए हैं, इसमें इस तरह का बहुत ही फास्ट इंपैक्ट देखा है हमने कि YIELD CURVE इन्वर्ट होता है फिर से स्टीपन होता है। बट इन्फ्लेशन जो कि नाइनटीन एटीज़ में था तब क्या हुआ था, वो इस इस trading व्यू के चार्ट पे नहीं है, बट मैं कई रिसर्च रिपोर्ट्स पढ़ता हूँ तो मैंने एक ये चार्ट पहले कभी सेव किया था ताकि आप इस चीज़ को देख पाएँ कि इन्फ्लेशनरी जो एपिसोड था नाइनटीन एटीज़ का, तो यहाँ पे ये इन्वर्जन यहाँ हुआ है 1978 में। इसमें काफ़ी इन्वर्ट होने के बाद एक बार स्टीपन भी हुआ, फिर वापस इन्वर्ट हो गया, वापस नेगेटिव में आ गया, फिर वापस कोशिश करी इसने 1980, 81, 82 में वापस इन्वर्ट हुआ और उसके बाद इसमें से निकल के बाहर आ गया। तो इसमें करीब आप समझिए दो रिसेशन हुए होंगे हुए होंगे एक you know seventy eight, seventy nine में और 81, 82 में, और दोनों बा, बार बाजार गिरा होगा, एक बार ज़्यादा एक बार कम, बट डाउन ट्रेंड ज़रूर था, काफ़ी डीप रिट्रेसमेंट से। तो कहने का मतलब ये है कि जब तक कि इन्फ्लेशनरी साइकिल चल रही थी और जब बार बार इन्फ्लेशन आ रहा था, इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे थे, फिर घटा रहे थे, फिर इन्फ्लेशन वापस ऊपर आ गया, फिर उन्होंने बढ़ाया, फिर घटाया, तो कई राउंड्स हुए इसमें आ, इससे बाहर निकलने में। तो पिछले जो तीन तीन एग्जाम्पल है बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ये सीधा ऊपर आ गया, ये सीधा ऊपर आ गया, तो हमने इसको सिंप्लीफाई कर दिया कि हाँ जिस दिन रिसेशन आएगा ये सीधा ऊपर आ जाएगा। पर ये भी तो हो सकता है ऐसे राउंड्स जहाँ पे कि कई बार वॉलेटिलिटी के साथ बाज़ार ऊपर नीचे ऊपर नीचे हुए इन्फ्लेशन को लेके, इंटरेस्ट रेट्स को लेके, और फिर ही उसके बाद भाग बाहर निकले। और शायद फेड भी इसलिए बार बार YIELD CURVE को टारगेट करेगा कि हाँ इसको मेंटेन करो, इसको बहुत ज़्यादा बढ़ने नहीं दो, बढ़ेगा तो इसको घटा दो कैसे भी। क्या ऐसा कर रहा है वो? क्योंकि सबका ध्यान है, ये पहली बार है, मुझे नहीं लगता है कि पिछले बार 2008 में इसकी, इसके बारे में मैंने पढ़ा ज़रूर था, बट इतने ज़्यादा लोग इसको डिस्कस नहीं कर रहे थे। आज के तारीख में सब लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, सबकी नज़र इसी पे है, और जब सब लोग एक ही चीज़ को देख रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि गलत हो जाएगा। और अगर गलत नहीं होगा तो कुछ अलग करेगा जो कि बहुत पहले हुआ है, बीच में जो हुआ है उसको देख के अगर हम लोग सोचेंगे कि ऐसे होने वाला है, वो शायद ना हो। तो यही चीज़ के बारे में सोच विचार में बहुत कर रहा हूँ कि हिस्ट्री हमें कुछ बता रही है कि इतने जल्दी हम लोग इस सिचुएशन के बाहर शायद ना निकलें, पर इसको हैंडल कैसे किया जाए। तो इसको हैंडल करने का एक ही तरीका है कि हर स्टेज को एक बार देखा जाए। जब स्टीपन हो रहा है तो देखें कि कितनी मंदी हो सकती है, और अगर वो ऊपर नहीं जाता है, जीरो लाइन से यहाँ रुक जाता है, तो फिर ये देखें कि बाजार क्या फिर से तेजी में आएगा और कब तक आएगा, यहाँ ही रुक जाएगा। और यहाँ से अगर फिर से स्टीपनिंग होने लगा तो फिर से मंदी होने का, होने के जो चांसेस हैं वो बढ़ जाते हैं। तो मुझे आ, लग रहा है कि इन बातों से YIELD CURVE के बारे में आ, आपको काफ़ी हद तक ये समझ में आएगा कि आ, इसका महत्व क्या है और इसको हम क्यों इतना ध्यान दे रहे हैं। आ, परंतु ये भी समझ में आएगा कि कोई जादू छड़ी नहीं है। आ, इसको सिर्फ एक पॉइंट पे देख के हम लोग नहीं बोल सकते कि ऐसा होने वाला है। आ, इसको step by step, phase by phase देखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे भी बाजार नीचे था, यहाँ YIELD CURVE इधर तक आया, ये जब घटा काफ़ी यहाँ तेजी आई, बट ये बॉटम पे इमीडिएटली नहीं रुक गई, यहाँ पे काफ़ी समय तक ये चलता गया चलता गया, फिर यहाँ से यहाँ जब ये बढ़ा है बाजार घटा। अब हर बार ये घट रहा है बढ़ रहा है, बट ऊपर की तरफ ही जा रहा है। अब ऐसा भी कुछ समय आ सकता है जहाँ पे ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और बाजार ज़्यादा घट जाए, तो इसलिए ध्यान रखना पड़ेगा हर स्टेज पे, जब तक कि पूरी तरह ये साइकिल पूरी नहीं होती है। साइकिल मतलब जो इन्फ्लेशनरी साइकिल से रिसेशन के थ्रू निकल के हम लोग बाहर नहीं निकलेंगे तब तक शायद इस मामले को लेके वॉलेटिलिटी बने रहे। यही एक रिस्क है।
जिसके लिए हम लोग थोड़े चिंतित हैं और जिसका इम्पैक्ट हम लोग you know markets पे देख सकते हैं। अभी समझने के लिए अगर मैं, मैंने बात करी थी नाइनटीन नाइन्टीज़ और एट्टीज़ की, ये नीचे एस एन पी का इंडेक्स है। YIELD CURVE की तो हिस्ट्री नहीं है इस इस टाइम पे, वो दूसरे चार्ट पे है, इस पे trading व्यू पे नहीं है। बट आप देख सकते हैं कि इसमें दो समय थे, एक ये था जहाँ पे कम घटा और एक ये दूसरा था यहाँ पे ऊपर जाके वापस बाजार घटा। ये थोड़ा डीपर रिट्रेसमेंट है, ऑलमोस्ट थर्टी, ऐसा बड़ा दिख नहीं रहा है बट थर्टी फोर्टी परसेंट फॉल है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप एस एन पी की वैल्यूज़ देखेंगे तो पीक वैल्यू 143 है और ये बॉटम वैल्यू 105 है, तो ऑलमोस्ट 40 परसेंट ड्रॉप होता है ये market में इधर से इधर लेके। तो ये जो दो करेक्शंस हैं ये स्टीपनिंग के समय हुए, बट श्योरली बाजार ने नए लोज नहीं बनाए, ये इंटरेस्टिंग फैक्ट है। और पिछले समय में यहाँ पे लोज बनाए, ये लोएस्ट पॉइंट था, तो सब्सिक्वेंट पॉइंट्स पे लोएस्ट पॉइंट नहीं बना जबकि एक्चुअल स्टीपनिंग हो रही थी। So this is this is why markets are interesting. कई बार you know बाजार में कुछ अलग हटके होता है, हम लोग जो सोचते हैं उससे हटके होता है, बट थर्टी फोर्टी परसेंट ड्रॉप कुछ कम बात नहीं है। अगर आज के तारीख में थर्टी फोर्टी परसेंट ड्रॉप होगा करंट लेवल से, तो शायद जो एस एन पी है वो वापस ये लोज भी तोड़ दे, क्योंकि करंट लेवल जो है फोर्टी सिक्स हंड्रेड, इसमें टेन परसेंट तो चार सौ पॉइंट होता है, बारह सौ पॉइंट यहाँ से अगर उड़ गए तो थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड इस लो से थोड़ा नीचे ही आता है यहाँ पे। So we will see, we have to be open in our mind कि वॉलेटिलिटी uh, जो बाज़ारों में हमने पिछले साल देखी वो वापस आ सकती है जब तक ये YIELD CURVE जो है इन्वर्टेड स्टेज से स्टीपनिंग स्टेज के थ्रू निकल नहीं जाता। एक बार स्टीपनिंग का साइकिल हो गया और बाजार संभल गए और YIELD CURVE तब भी जीरो के ऊपर है, तब हम बोल सकते हैं कि वर्स्ट इज बिहाइंड अस और यहाँ से फिर उस तरह की वॉलेटिलिटी दोबारा नहीं होगी and buying the dip will be much much easier. तो बस यही था uh, आज के uh, सीखने समझने की कुछ बातें YIELD CURVE के बारे में, और मुझे काफ़ी विश्वास है कि आपको इस विषय को लेके नॉलेज आपकी ज़रूर बड़ी होगी। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।